नमस्कार दोस्तों, cgpakwan में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं लेकर आई हूँ फ्रेंड्स आप लोगों के लिए बहुत ही यूजफुल टिप्स एंड ट्रिक जो हमारे घर के कामों को आसान बनाती है, साथ में ढेर सारे पैसे बचाती है। तो चलिए फिर आज की वीडियो को देख लेते हैं। आज की वीडियो में फ्रेंड इस तरीके से कढ़ाई को लेकर है। कढ़ाई को हमें साफ़ करते रहते हैं, फिर भी इसमें काला काला जम ही जाता है और हमें kadhai saaf करना बहुत ही मुश्किल का काम, झंझट का काम लगता है। तो आज मैं बहुत ही बढ़िया सा नुस्खा लेकर आई हूँ फ्रेंड्स, अब जिसे आप यूज़ करके अपने कढ़ाई को मिनटों में चकाचक नए जैसे चमका सकते हैं। तो इसके लिए मैंने कढ़ाई में यहाँ पे देखिए एक चम्मच मैंने चीनी लिया है। अब इसके बाद में यहाँ पे मैंने नहाने का साबुन लिया है। आप चाहे तो इसमें कपड़े धोने का साबुन, डिटर्जेंट पाउडर, जो भी आप घर में अपने इस्तेमाल करते हैं उसे ले सकते हैं फ्रेंड। लेकिन जो रिजल्ट हमें नहाने के साबुन में मिलता है ना, वो उस साबुनों में नहीं मिलता है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करेंगे तो आपको यकीन हो जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पे नहाने के साबुन की जगह आप जैसे छोटे मोटे पड़े रहते हैं ना साबुन, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप कोई सा भी नहाने का साबुन ले सकते हैं। अब इसके बाद हमने यहाँ पे स्क्रबर लिया है। अब इसको अच्छे से रगड़ते हुए साफ़ कर लेना है। और चीनी इसमें हमने इसलिए डाला है फ्रेंड्स, चीनी अच्छे से स्क्रबिंग में इसकी मदद करेगा, जो गंदगी को ना अच्छे से क्लीन करता है, स्क्रब की तरह ये काम करेगा। इसके लिए हमने चीनी डाला है। अब देखिए आप लोग कितना अच्छे से क्लीन हो रहा है। इस तरीके से हमें अच्छे से इसे खींच लेना है। इसे बिल्कुल भी समय नहीं लगता है, दो से तीन मिनट में साफ़ हो जाता है। देखिए मेरी kadhai कितनी अच्छे से चकाचक बिल्कुल नए जैसे हो गई है और मिनटों में ही ये हो गई है। तो चलिए मैं इसे धोकर दिखाती हूँ। तो देखिए कितना सारा इसमें गंदगी निकल रहा है, काला काला कितना सारा जमा हुआ था। अब बिल्कुल भी समय नहीं लगता है। वीडियो पसंद आया हो फ्रेंड तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स अब अगला टिप देखते हैं। अगले टिप्स में फ्रेंड तवे को लेकर है। तवे में जब भी हम रोटी बनाते हैं तो तवे को जैसे रोटी बनाने ख़त्म हो जाता है तो हम तवे को ऐसे ही छोड़ देते हैं। तो ऐसा बिल्कुल ना छोड़ फ्रेंड, इससे आपकी आप ढेर सारे गैस की बचत भी कर सकते हैं, आप तवे को भी साफ़ भी कर सकते हैं। तो जैसे ही आप रोटी बनाना ख़त्म होता है वैसे ही तवा हमारा गर्म रहता है, तो गरम गरम तवे में हमें ये काम कर लेना है। तो यहाँ पे तवा मेरा गर्म ही है, हम इसे नीचे उतार लिए हैं। अब इसके बाद में यहाँ पे मैंने एक चिमटा लिया है, लोहे का चिमटा है, आप नुकीली से कोई भी चीज़ ले सकते हैं। इसके बाद इसको अच्छे से इस तरीके से रगड़ेंगे तो देखिए इसमें जो चप चिपका हुआ है तेल वगैरह है, आटे वगैरह जो चिपका रहता है ना, वो आसानी से निकल जाता है। देखिए इसको चारों तरफ को हम इसी तरीके से रगड़ लेंगे, जिससे हमें क्लीनिंग में आसानी हो जाएगी, जिससे कि हमारी गैस की बचत भी हो जाएगी। क्योंकि हमें जब भी हमें तवा साफ़ करना होता है तो फिर से इसे गर्म करेंगे तो इसमें गैस की खपत और हो जाती है। तो क्यों ना हम इसे रोटी तवा जैसे ही गर्म होता है इसे हमें ये काम कर लेना है। तो देखिए हमने तवे को अच्छे से रगड़ लिए हैं चिमटे से। अब हमने यहाँ पे स्क्रबर लिया है। अब यहाँ पे जो भी आप डिटर्जेंट साबुन कोई भी जो भी इस्तेमाल करते हैं वो ले लीजिएगा। अब इसके बाद में इसको अच्छे से तवे को अच्छे से हम रगड़ लेंगे, साफ़ कर लेंगे। तो देख सकते हैं कितना सारा इसमें गंदगी निकल रहा है, काला काला जमा हुआ था।
देखिए पानी में धोने के बाद में देखिए तवा कितने अच्छे से साफ़ हो गया है। थोड़ा थोड़ा बच गया है, इसके मैं एक बार और साफ़ कर लूँगी। तो इसे एक बार और साफ़ कर लेंगे। तो देखिए तवा हमारा कितने अच्छे से साफ़ हो गया है। तो इस तरीके से आप गैस की बचत कर सकते हैं तवा। अगले टिप्स में फ्रेंड इस तरीके से लाइट को लेकर है और इस तरह के लाइट हम सब घर में यूज़ करते हैं। तो कई बार क्या होता है ना, लाइट नहीं जलता है तो हम इसको फेंक देते हैं। तो एक बार इसको ना इस तरीके से ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पर मैंने कद्दूकस करने का लिया है। इसके बाद इस, इसको इस तरीके से रगड़ देंगे जिससे कि जो कार्बन वगैरह इसमें रहता है ना वो निकल जाएगा। और जब इसे फिर से जलाएंगे तो लाइट हमारा जलने लग जाएगा। तो इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। चलिए फ्रेंड्स अब अगला टिप देखते हैं। अगले टिप्स में यहाँ पर हमने कढ़ाई लिया है। कढ़ाई की जगह आप कोई सा भी बर्तन का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसके बाद बर्फ़ के टुकड़े डाल देते हैं कढ़ाई में। तो यहाँ पर देखिए कढ़ाई में हमने बर्फ़ के टुकड़े डाल दिए हैं इस तरीके से। अब यहाँ पर हम गैस में पर आ गए हैं, गैस को हम जला लेते हैं और इस बर्फ़ को अच्छे से पिघला लेंगे। अब इसके बाद में फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने लिया है पाउडर, आप कोई सा भी पाउडर ले सकते हैं, डेलकम पाउडर। इसको थोड़ा सा इसमें डाल देते हैं पाउडर। अब इसको अच्छे से हम मिला लेंगे। तो देखिए अच्छे से हम इसे मिला लिए हैं। तो देखिए बर्फ़ ही हमारा पिघल गया है अच्छे से। अब इसके अंदर हमें एक चीज़ और डाल देना है फ्रेंड्स। तो मैं यहाँ पे दो कपूर की गोलियाँ लिए हैं, इसको डाल देते हैं इसके अंदर। इसको भी अच्छे से हम मिला लेंगे। आप चाहे तो इसे गोली को पीस के भी डाल सकते हैं, जिससे कि अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अब यहाँ पर हम आ गए हैं फ्रेंड अपने सिंक पर। तो जब भी हम रात के समय साफ़ सफाई करके जब सो जाते हैं तो हमारे जो सिंक के अंदर से ना ढेर सारे कीड़े मकोड़े, कॉकरोच वगैरह आने लगती है और बदबू वगैरह भी आने लगती है, जिससे कि हमारे घर में कई प्रकार की बीमारियाँ भी फैल जाती है। तो इसके लिए हमें इस जो सलूशन बनाया ना, इसको अंदर हम डालेंगे, जिससे कि जो कीड़े मकोड़े हैं वो नहीं आएंगे, कॉकरोच वगैरह। और यहाँ पे हमने इसे गरम-गरम ही डाल रहे हैं, देखिए इसके अंदर, जैसे कि जो भी कीड़े मकोड़े रहेंगे ना उस मर भी जाएंगे। और इस तरीके से और सिंक में डाल देंगे तो अच्छी सी खुशबू भी आएगी, जो बदबू वगैरह आती है वो बिल्कुल भी नहीं आएगी। और जो कपूर और जो पाउडर हमने डाला है ना इससे कि जो कॉकरोच है वो भी नहीं आएंगे, इसकी सुगंध बिल्कुल भी पसंद नहीं आती है, तो कॉकरोच इसके सुगंध से ही भागने लगते हैं। तो इस तरीके से आप अपने किचन में सिंक में इसे यूज़ कर सकते हैं। अपने कीड़े मकोड़े घर में जो कॉकरोच वगैरह आते हैं उसे आप भगा सकते हैं।
और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे थोड़ा सा बच गया था तो इसका यूज़ हम भी अलग से कर लेंगे। तो इसके लिए हमने यहाँ पे स्प्रे का बॉटल लिया है। आप चाहे तो कोई सा भी पानी की बोतल ले सकते हैं, उसमें ढक्कन में छेद करके। अब इसके बाद इस पानी को हम इस बॉटल के अंदर इस तरीके से डाल देंगे। और इस पानी का यूज़ आप आठ दस दिन तक इसे कर सकते हैं इसका यूज़। इस बोतल के अंदर हमने डाल दिया इस तरीके से। तो चलिए फिर इसका यूज़ कैसे करना है देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो पर्दे वगैरह है ना, वहाँ पे इसे छिड़क सकते हैं, जिससे कि आपको रूम फ्रेशनर के भी काम करेगा। जो भी कीड़े मकोड़े, मक्खी, मच्छर आते हैं ना, वो भी नहीं आएँगे। और कपूर की गोली डालने से जो हमारे घर में निगेटिविटी है, वो भी दूर हो जाएगी, घर में पॉजिटिविटी आएगी और अच्छी सी खुशबू भी रहेगी रूम फ्रेशनर की तरह। यहाँ सोफे के कवर वगैरह में, दीवार वगैरह में, गद्दे वगैरह में जो सीलन की बदबू आती है, वहाँ पर भी इसे कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो में।